दोस्तों, एलईडी बिजनेस में सक्सेसफुल होने के लिए एक अच्छा प्रोडक्ट होना बहुत ज़रूरी है। सो एक क्वालिटी प्रोडक्ट बनाने के लिए उसकी टेस्टिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरा जो पिछला वीडियो था जहां पे मैंने आपको 9 वाट का Driver BULB बनाना सिखाया था, कंप्लीट प्रोसेस बताया था, उसमें मैंने आपको Driver टेस्टिंग टेक्निक बताई थी कि किस तरीके से आप अपनी manufacturing यूनिट में Driver को टेस्ट कर सकें। तो दोस्तों, Driver के साथ साथ MCPCB को भी टेस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको MCPCB कैसे टेस्ट किया जाता है और किस तरीके से एक किफ़ायती LED MCPCB TESTER बनाया जाए वो मैं आपको सिखाऊंगा। दोस्तों, आपने ZSOLT चैनल को सब्सक्राइब किया, ढेर सारा प्यार दिया और लाखों लाखों व्यूज़ दिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्रिय चैनल ZSOLT में। दोस्तों, आपको आपके एलईडी बिजनेस में कोई भी क्वेरीज हो, कोई भी, अ, दिक्कतें हो या मैनेजमेंट, अ, रिलेटेड कोई इश्यूज हो, टेक्निकल रिलेटेड कोई इश्यूज हो, आप हमसे कंसल्टेंसी, फ्री कंसल्टेंसी प्राप्त कर सकते हैं। आप हमें कॉल करके अपनी प्रॉब्लम आप हमसे शेयर कर सकते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे उन सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन देने के लिए। तो दोस्तों, चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको यहाँ पे एक LED MCPCB TESTER बनाना सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप, आपके पास जो सामान उपलब्ध है उन्हीं से आप एक MCPCB TESTER बना लीजिए। मार्केट में LED MCPCB TESTER बहुत सारे उपलब्ध हैं, लेकिन उनका कॉस्ट ज़्यादा है, 1500, 1800, 2000। तो इतना सा पैसा क्यों खर्च करना। मेरा उद्देश्य हमेशा ये रहता है कि आप लोगों को एक क्वालिटी प्रोडक्ट बनाना सिखाऊं और साथ ही साथ उस प्रोडक्ट की कॉस्ट भी कम करूं ताकि आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो इंक्रीज हो सके। तो देखिए, MCPCB TESTER बनाना बहुत ज़रूरी होता है, MCPCB टेस्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका जब प्रोडक्ट एंड में आता है, अ, manufacturing के टाइम पे और उस समय अगर MCPCB ख़राब है तो प्रोडक्शन में डिले होता है। कोई बहुत बड़ी, अ, हानि नहीं होगी या परेशानी नहीं होगी, बट प्रोडक्शन में डिले होगा। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे एक टेस्टर बनाना सिखाऊंगा। अब उस टेट-, टेस्टर के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए होती, ध्यान से देखिए। मुझे एक MCPCB प्लेट्स चाहिए होंगी, साथ में यहाँ पे मैं एक, अ, 9 वाट का Driver ले रहा हूँ। ये जो Driver है ये आपका 5 वाट से लेके 10 वाट तक काम करता है। तो ये एक टेस्टर आपका आराम से 5 वाट, 7 वाट, 9 वाट, 10 वाट तक आराम से टेस्ट कर सकता है। साथ ही साथ आपको, अ, वायर्स चाहिए होंगे। ये जो वायर्स हैं ये आउटपुट पे लगेंगे, अ, Driver के, जो मैं इस, अ, MCPC के ऊपर करंट को देने के लिए मैं यूज़ करूंगा। साथ में आपको ये इनपुट के वायर्स लगेंगे। मैंने बहुत अच्छी क्वालिटी का वायर लिया हुआ है, थोड़ा से मोटे हैं, अच्छे हैं, आप भी इसी तरीके से का वायर यूज़ कीजिए। फिर साथ-साथ आपको प्रोब्स लगेंगे। ये जो प्रोब है ये मल्टीमीटर का प्रोब है। मार्केट में ये, अ, डेढ़ सौ से दो सौ, ढाई सौ रुपये अमेजन वगैरह पर उपलब्ध है, लेकिन मैं इसका भी उपयोग नहीं करूंगा। मेरे पास ये, अ, उपलब्ध है, ये बच्चों के ज्योमेट्री बॉक्स में आता है कॉम्पस, सो मैं इसका ही उपयोग करूँगा। तो देखिए यहाँ पर भी कॉस्ट कितना कम, जितना भी कॉस्ट कम हो सके उतना ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे ये मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ, जो सबके घरों में ये मिल जाता है, और नहीं तो आप किसी भी शॉप पे जाके ये दस रुपये पंद्रह रुपये में आप इसे खरीद सकते हैं, खरीद सकते हैं। हाँ, और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, LED PCB टेस्ट करते समय हमेशा गॉगल्स, ब्लैक ग्लासेस का यूज़ कीजिए ताकि आपके आंखों पे कोई परेशानी ना हो। और ये देखिए मेरे पास एक डाउनलाइट Driver का आ, केसिंग था, मैं उसका यूज़ करूँगा और इस केसिंग के अंदर मैं ये Driver को प्लेस करूँगा। तो चलिए अभी हम प्रोसेस शुरू करते हैं एक MCPCB TESTER बनाने का। तो बहुत ध्यान से देखिएगा कि किस तरीके से MCPCB TESTER बनाया जाता है। दोस्तों ये नाइन वाट का Driver है। अब इस नाइन वाट के Driver पे देखिए इनपुट आउटपुट पे वायर्स लगे हैं। इन वायर्स को मैं निकाल लेता हूँ और वायर्स को निकालने के बाद अब ये Driver मेरा ऐसा बन जाता है। मैंने वायर्स क्यों निकाल लिया? क्योंकि इस पर मैं टेस्टर के लिए वायर्स जोड़ूंगा। ये जो वायर है मैंने यहाँ पे रेड और येलो वायर लिया हुआ है। ये इसलिए कि रेड जो है वो आपको पॉजिटिव को डिनोट करेगा और येलो जो है आपका नेगेटिव को डिनोट करेगा। जनरली लोग नेगेटिव के लिए ब्लैक वायर लेते हैं, तो आपके पास ब्लैक हो तो आप उसको यूज़ कर लीजिए, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं। मेरे पास येलो वायर था इसलिए मैं येलो का ही यूज़ करता हूँ। अब ये देखिए, ये जो Driver का ये वाला हिस्सा है, पतला वाला हिस्सा, यहाँ से हमेशा Driver को करंट इनपुट में दी जाती है और जहाँ पे ट्रांसफार्मर और ये जो आपका कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे प्लस माइनस दिया हुआ है, ये हमेशा Driver के आउटपुट पे दिया जाता है। तो ये जो वायर है मैं Driver के आउटपुट पे यूज़ करूँगा, यानी कि ये MCPCB के लिए इनपुट की तरह सप्लाई होगा। तो देखिए अभी यहाँ पे मैं रेड वायर है तो इसको मैं रेड को मैं इसके अंदर लगा लूँगा। क्योंकि मैं रेड को पॉजिटिव से डिनोट कर रहा हूँ इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि Driver के पॉजिटिव पे ही ये जाना चाहिए। तो मैं पॉजिटिव पे इसको ले जाके और यहाँ पे इसे मैं अच्छे से ट्विस्ट कर दूंगा ताकि ये अच्छे से टाइट हो जाए, और साथ-साथ मैं इसे सोल्डर भी करूंगा ताकि ये प्रॉपर तरीके से सोल्डर होने के बाद क्या होता है कि आपकी सर्किटरी पूरी हो जाती है, इसलिए बहुत ज़रूरी है। इसको मैं ट्विस्ट कर दिया मैंने और ट्विस्ट करके यहाँ पे मैं सोल्डर भी करूँगा, उसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे कट भी करूँगा। देखिए मेरे पास कटर है तो इस कटर से मैं इसको यहाँ पे कट कर दिया। देखिए मैंने यहाँ पे आराम से इसे कट कर दिया और साथ में मैं इसे सोल्डर भी करूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सोल्डर भी करके मैं आपको दिखाऊँ किस तरीके से सोल्डर किया जाता है। अब मैं देखिए यहाँ पे नेगेटिव वायर यानी कि येलो वाला जो वायर है अब मैं यहाँ पे कनेक्ट करूँगा, इसके अंदर मैं डाल रहा हूँ। और ये देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मोटा वायर लिया हुआ क्योंकि मोटे वायर से अच्छा है, क्योंकि आपको जो प्रोब में कनेक्ट करना होगा और बाद में इसको यूज़ करना रहता है, इसलिए थोड़ा सा मोटा वायर लेंगे अच्छा रहेगा। तो देखिए मैंने मोटा वायर ले लिया है।
और इसको फिर मैं यहाँ से सेम एज इट इज़ यहाँ से मैं कट कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे इसको सोल्डर करूँगा ताकि ये अच्छी तरीके से पूरी तरीके से कनेक्ट हो जाए। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान सा टेक्निक है, same theory, same phenomena, same procedure लोग 1800 2000 का जो टेस्टर लेते हैं सेम चीज़ फॉलो की जाती है, जो आप आराम से अपने ऑफ फैक्ट्री में आप बहुत आराम से बना सकते हैं सस्ते में। मतलब यहाँ पे आपका जो टोटल खर्चा है मुश्किल से 30 रुपये के ऊपर नहीं जाता है। और इसी तरीके से आप मल्टीपल बना लीजिए ताकि आपके यहाँ कई लोग फैक्ट्री पे जो भी एम्प्लॉयज़ हैं कई लोग एक साथ वो टेस्ट कर सकें। देखिए अभी ये बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, हिलना नहीं चाहिए। उसका रीज़न है अगर हिलेगा तो वहाँ पे स्पार्क होगा और स्पार्क होने की वजह से शॉर्ट सर्किट का खतरा हमेशा बना रहता है। इसलिए अभी देखिए, अभी मैं ये Driver के अब इनपुट के ऊपर वायर को मैं लगाऊंगा। तो ये देखिए मैंने ये बहुत अच्छे से वायर लिया हुआ है, इसको मैंने ट्विस्ट कर लिया है। अब ये वायर को मैं इसमें यहाँ पे कनेक्ट करूँगा। देखिए मैंने ये वायर चूँकि मोटा था तो इसको मैंने स्प्लिट कर दिया है, एक पतला बना दिया है, एक मोटा बना दिया है। तो अब ये देखिए मैं इसके अंदर चूँकि यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता इसलिए मैंने दोनों वायर रेड ले लिया है। यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव का झंझट नहीं होता है, इसलिए मेरे लिए थोड़ा सा आसान हो गया। यहाँ पे आप कोई भी वायर इस्तेमाल कर सकते हैं, अच्छी क्वालिटी का करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। हमेशा अच्छी क्वालिटी का ही चीज़ इस्तेमाल कीजिए, उसकी लाइफ भी बनी रहती है। तो दोस्तों ये देखिए मैंने इसको यहाँ से ट्विस्ट कर दिया। ट्विस्ट करने के बाद सेम प्रोसेस मैं इसको यहाँ से कट करूँगा और इसके बाद फिर मैं इसकी सोल्डर भी करूँगा। देखिए मैंने यहाँ से कट कर दिया है और इसको मैं अच्छे अभी प्रॉपर तरीके से यहाँ से मैं सोल्डर भी करूँगा। देखिए हो गया है, कट हो गया है। अब सोल्डर करना बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिए सोल्डरिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इस पर बहुत ध्यान दीजिएगा सोल्डर करना। So solder is very important. चूँकि वायर मोटा है इसलिए थोड़ा सा सोल्डर मुझे ज़्यादा यहाँ पे लगाना पड़ रहा है। अब चूँकि वायर पतला होता तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन वायर मोटा होने से इसकी स्ट्रेंथ जो है वो हमेशा बनी रहेगी। क्योंकि आपको हमेशा इसे यूज़ करना है, इसकी स्ट्रेंथ आपको हमेशा बना के रखनी है। तो ये देखिए मैंने कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे कर दिया है। ये देखिए मेरा एक भी वायर यहाँ हिल नहीं रहा, तो हिलना नहीं चाहिए। ये अब ये मेरा एक फेस कंप्लीट हो गया जहाँ पे मैंने वायर्स को मैंने इसमें जोड़ दिया है। अब इसको मैं आ, केसिंग के अंदर डाल के अब इसे मैं क्लोज करूँगा, उसके बाद का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों अब ये देखिए मैं इसको केसिंग के अंदर डाल रहा हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट है, संभाल के इसको डालिए। चूँकि थोड़ा सा ये साइज़ में हल्का सा Driver मेरा बड़ा है तो केसिंग पूरी तरीके से बंद नहीं होगी, इसके लिए मैं यहाँ पर टेप का इस्तेमाल करूँगा। ये देखिए मेरे पास ब्लैक टेप है, सो इसको मैं प्रॉपरली टेपिंग इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ सर। टेपिंग करने से अब ये हिलेगा नहीं अपनी जगह से। अब ये चीज़ मेरी कंप्लीट हो गई। तो इसको मैं थोड़ी देर के लिए अभी किनारे करता हूँ और इसके बाद की चीज़ मैं आपको बताता हूँ। मुझे वायर्स उसको कनेक्ट करने के लिए मुझे प्रोब बनाना है। अब प्रोब मैं कैसे बनाऊंगा, देखिए मेरे पास ये ऑलरेडी कॉम्पस है। अब इस कंपास को मैं खोलूँगा, खोल के मैं इसके अंदर वायर को कनेक्ट करूँगा। तो देखिए मैं इसको अभी ओपन कर रहा हूँ, देखिए ध्यान से देखिए, ये देखिए मैंने ओपन कर दिया, ये चीज़ें मैंने निकाल दी। अब इन इसका तो मुझे ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने इसे किनारे कर दिया, इसकी भी ज़रूरत नहीं है, किनारे कर दिया। अब मैं इसके अंदर ये देखिए, अब मेरे ये दो प्रोब बन जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी होल्स बने हुए हैं, इसी होल्स के अंदर मैं वायर्स को कनेक्ट करूँगा। तब इसमें कौन सा वायर होगा दोस्तों, इसमें वायर होगा जो मुझे MCPCB के ऊपर इनपुट करंट देनी है वाले वायर्स लग रहे हैं, यानी कि जो Driver का मेरा आउटपुट है उस पर मुझे देना है। तो देखिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो ये प्लस है, पॉजिटिव है, तो मैं इसको पॉजिटिव ही मान के चलता हूँ और मैंने इसमें देखिए यहाँ पे डाल दिया है और बहुत अच्छे से इसे कनेक्ट करना है और इतना टाइट कर देना है कि ये बिल्कुल भी हिले नहीं। इसको टाइट करने के लिए आप इसको ऐसे घुमाते रहिए, ये पूरी तरीके से यहाँ पे टाइट हो जाएगा। देखिए ये टाइट हो गया है। अब इसी तरीके से इसमें भी डाल के मैं इसको अच्छे तरीके से मैं यहाँ पे देखिए ये हो गया टाइट। तो ये देखिए मेरा दोनों हो गया। अभी मैं इसको थोड़ा-थोड़ा इस पर सोल्डर भी लगा दूंगा। हमेशा ये ध्यान रखिए कि हमेशा सोल्डर लगा देना चाहिए, उससे कनेक्टिविटी प्रॉपर बनी रहती है। तो देखिए ये मैंने कर दिया है। अभी मैं इस पर थोड़ा-थोड़ा सोल्डर यहाँ पे मैं लगा दूंगा। तो दोस्तों अभी जो MCPCB है, MCPCB के ऊपर हम LED लगाते हैं। सो LED बहुत सारी मार्केट में आती है। तो जल्दी जल्दी मुझे कमेंट्स करके बताइए कि कौन सी LED सबसे अच्छी आप समझते हैं। मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स की LED है, तो आपको सबसे अच्छी LED कौन सी पसंद है, मुझे ब्रांड मुझे फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखिए और बताइए कि सबसे अच्छी LED आप कौन से समझते हैं, क्योंकि मेरा जो आने वाला वीडियो है वो इन्हीं सब टॉपिक्स पे होगा और आपके लिए बहुत ही नॉलेजफुल वीडियो बना रहा हूँ। वो जल्दी ही दो से तीन दिन के अंदर मुझे अपलोड भी करूँगा।
मेरे जो लास्ट वीडियो था उस वीडियो में कमेंट्स में मुझे बहुत सारे मेरे दर्शकों ने मुझे एसीडीसी के लिए बोला था, सो मैं उस पर काम कर रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी एक एसीडीसी का वीडियो बनाया हुआ है, मेरे आ, मैं आई बटन पे इसको दे देता हूँ। आ, वो असेंबलिंग का वीडियो है। तो मैं चाहता हूँ कि कुछ ऐसा वीडियो बनाऊँ ताकि आपके लिए नॉलेजफुल हो, मतलब आपके लिए हेल्पफुल हो। मार्केट बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पे इधर उधर पड़े रहते हैं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ आपको नॉलेजफुल वीडियोस देता रहूँ। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पे अच्छे तरीके से सोल्डर से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो एसीडीसी का भी वीडियो एक इंपॉर्टेंट वीडियो मैं बना रहा हूँ जो दो दिन के अंदर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। दो दिन के अंदर वो भी अपलोड कर देता हूँ, तो आपके लिए आप उसे देखिएगा। तो अभी ये देखिए मेरा बन चुका है, ये मेरा प्रोब तैयार हो गया है। ये ये मेरा प्रोब तैयार हो चुका है, यानी प्लस और माइनस ये दोनों मेरा प्रोब तैयार हो चुका है। अब इसको मैं इंसुलेट करूँगा, टेपिंग करूँगा ताकि आ, ये सेफ रहे। अभी मैं ब्लैक का जो इस्तेमाल कर रहा हूँ, चूँकि मुझे नेगेटिव चाहिए तो इसलिए मैं इसको यहाँ पे इस्तेमाल करूँगा और मैं थोड़ा टेपिंग ऊपर साइड से करूँगा। देखिए थोड़ा टेपिंग ऊपर साइड से करूँगा ताकि ये पूरा अच्छी तरीके से वायर भी इसमें लगा रहे। अभी इस पे मैं रेड रंग से टेप करूँगा। हमेशा ध्यान रहे ताकि आपको पॉजिटिव समझ में आए। अगर मैं यहाँ रेड से करूँगा तो मुझे ध्यान रहेगा ये प्रोब मेरा रेड का है, कभी आपसे गलती नहीं होगी। तो देखिए ये मैं इसको कर दे रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ मैं थोड़ा जल्दी जल्दी करूँ ताकि वीडियो बहुत लंबा ना हो। तो दोस्तों कमेंट करते रहिए, आप अपनी चॉइस बताइए कि आपको सबसे अच्छी एलईडी कौन सी पसंद है या आप कौन सी सबसे अच्छी एलईडी समझते हैं मार्केट में कि ये एलईडी चिप सबसे अच्छी होती है, ताकि मैं आपको बहुत अच्छा एक वीडियो बना बना चुका हूँ, वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है, जल्दी से उसको अपलोड कर दूँगा और बहुत ही नॉलेजफुल वीडियो है। मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि आप सभी को सारी जानकारियाँ जो एलईडी इंडस्ट्री में होनी चाहिए और बहुत सारे जो नए एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो नए मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो नए व्यापारी हैं, उन सभी को सही चीज़ें पता चले। तो देखिए मेरा प्रोब कितना अच्छा बढ़िया मेरा प्रोब तैयार हो चुका है। अब इस प्रोब का इस्तेमाल मैं करूँगा टेस्टिंग के लिए। तो चलिए अब हम टेस्टिंग शुरू करते हैं कि किस तरीके का टेस्ट किया जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों अभी मैंने चश्मा पहन लिया है और चूँकि अभी मैं एलईडी टेस्ट करूँगा तो आंखों पे ज़्यादा जोर नहीं पड़ना चाहिए। और देखिए ये मेरा तैयार हो चुका है Driver, अभी मैंने ऑलरेडी ऑन कर लिया है। अब यहाँ पे जो पॉजिटिव नेगेटिव है मैं वहाँ पे इनपुट दूंगा और इसको मैं टेस्ट करूँगा। तो देखिए ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। तो अभी Driver तो देखा आपने, ये जल गया। इसी तरीके से आप सारा चीज़ टेस्ट कर सकते हैं। देखिए जल गया, ये देखिए। सो ध्यान रखिएगा, पॉजिटिव और नेगेटिव पे ही टच कराइएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे भी फिर से इसे टेस्ट करता हूँ, देखिए यानी कि ये जल रहा है। ओके, अभी मैं इस पे भी टेस्ट करता हूँ, देखिए जल रहा है। तो अभी हाँ, शॉर्ट मत कराइएगा क्योंकि ये शॉर्ट हो जाएगा तो आपका Driver ख़राब हो जाएगा। तो अभी देखिए मैं यहाँ पे अलग-अलग कलर्स की, अ, पीसीबीज़ है, मैं आपको अलग-अलग कलर्स का टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो चलिए ये देखिए, ये है अभी मेरे पास ये पिंक आ गया है। तो अभी देखिए मैं इसको टेस्ट करता हूँ, यहाँ पे भी पॉजिटिव नेगेटिव बहुत ध्यान से रखना है। ये देखिए पिंक है, तो अभी मैं इसको यहाँ पे टेस्ट करता हूँ। सो इट्स पिंक, ये देखिए। आप इसी तरीके से पूरी की पूरी MCPCB test कर सकते हैं बहुत आराम से। पाँच मिनट के अंदर आप सब कुछ सारा चीज़ बन सकता है और ये आपके एक क्वालिटी प्रोडक्ट बनाने में बहुत आसान होता है। ये देखिए अभी मैं आपको ग्रीन वाली पीसीबी आपको मैं टेस्ट करके दिखाता हूँ। ये ग्रीन पीसीबी है, तो हमेशा गॉगल्स ज़रूर पहने और ज़्यादा डार्क लगाए। मेरे पास ज़्यादा डार्क नहीं था लेकिन फिर भी मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ। और ये देखिए ये मेरी ग्रीन है, ग्रीन एलईडी जल गई। ये देखिए, ये देखिए मेरा यहाँ पे जल रहा है। थोड़ा सा कनेक्शन में आपको प्रॉपर आपको लगाना पड़ेगा। एक बार एक बार आपका हाथ सेट हो जाएगा तो फिर आपको कभी दिक्कत नहीं आने वाली। ये मेरा प्रोब थोड़ा सा पॉइंटेड है, इसको हल्का सा घिस लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। अब ये देखिए मैं आपको ब्लू लाइट दिखाता हूँ कि किस तरीके से ब्लू वाली जलती है। ये हमारे पास ब्लू है, अभी मैं इसको ब्लू, अभी देखिए यहाँ पे ये देखिए ब्लू जल गई। सो, मात्र आपका हार्डली जो एक्सपेंसेस हुआ है वो 30 से 40 रुपए, इसके ऊपर आपका कुछ भी एक्सपेंस नहीं है। और 30 से 40 रुपए में आपने बहुत अच्छा एक LED TESTER बना लिया। इसी तरीके से आप सारा टेस्टर बना लीजिए और टेस्टर बना लेंगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, आपका प्रोडक्शन भी फास्ट हो जाएगा, प्लस आपके प्रोडक्शन में प्रोडक्ट क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी। अभी देखिए ये हो गया। अभी मैं आपको तो दो, दोस्तों देखिए कितने कम पैसे में एक ये बहुत अच्छा टेस्टर बन चुका है। इसी तरीके से आप सभी लोग अपने प्रोडक्शन में इस टेस्टर का यूज़ कीजिए। MCPCB आपके पास जब भी आए आप उसको टेस्ट कर लेंगे। जब आप टेस्ट कर लेंगे तो आपका प्रोडक्शन में प्रोडक्ट क्वालिटी रियली बहुत ही वंडरफुल हो जाएगा। और हमेशा जब आपकी प्रोडक्ट क्वालिटी अच्छी होगी तो आपको प्राइस भी अच्छा मिलेगा, मार्जिन्स भी आप अच्छा कमा सकते हैं।
सो दोस्तों, इसी तरीके से आप 12 वाट और 15 वाट का भी टेस्टर बना सकते हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस है, कोई प्रोसेस अलग नहीं है। 12 वाट और 15 वाट का टेस्टर आप अपने यहाँ पे बना लीजिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको आज का एपिसोड बहुत पसंद आया होगा। मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ आपके भी जो भी व्यूज़ हैं, सजेशंस हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपका सबसे ज़्यादा वोट ACDC वीडियो के लिए आया था, तो मेरा नेक्स्ट वीडियो ACDC पे होगा जो बहुत ही जल्दी मैं अपलोड करूंगा। तो दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ढेर सारा प्यार दीजिए। दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।